हेलो गाइस, अभी मेरे पास वीवो का एक फ़ोन आया है vivo Y19, जिसका जो है इसमें लॉक जो है पैटर्न लॉक वो भूल गया हूँ। चाहे आपके केस में पिन भी हो सकता है, पासवर्ड भी हो सकता है या कुछ भी हो सकता है जो आप इसका भूल गए भूल गए हैं और उसके बाद जो आप इसे ओपन नहीं कर पाते हैं। मॉडल कुछ ये है जो आपको पता होगा अगर आपके पास है तो मैं दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे स्क्रीन पे अभी यहाँ पे कि पैटर्न लॉक मैं भूल गया हूँ, इसको आ, हम फॉरगेट करने वाले हैं। इसके लिए आपको पूरा रिसेट ही करना पड़ेगा। जब तक आप रिसेट नहीं करेंगे उस टाइम तक जो है आप फ़ोन को ओपन नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे एक प्रॉब्लम आती है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि जैसे स्विच ऑफ जैसे खोलते हैं और उसके बाद जैसे रिसेट करने के लिए जाते हैं ऑल डेटा को, जैसे कि यहाँ पर से करते हैं क्लिक, जैसे यहाँ पर क्लिक करके जाते हैं इरेज करने के लिए, तो आपको वहाँ पे लास्ट में आपसे पैटर्न पूछा जाता है कि आपका पैटर्न क्या है, जो आपने लॉक लगाया चाहे पासवर्ड हो या पासकोड हो, आपका क्या है, उसको जब तक आप डालेंगे नहीं उस टाइम तक आपका खुलेगा। तो वहाँ पे आप जाएंगे करने के लिए तो आपको क्लियर डेटा तो हो जाएगा, लेकिन उसके बाद जो है फिर आपसे पूछा जाएगा कि आपके फ़ोन में लॉक क्या है इरेज करने के लिए। जैसे देखिए क्लियर डेटा, इस पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन है क्लियर ऑल डेटा, इस पर क्लिक करिए, जैसे ओके करते हैं तो यहाँ पे देखिए फिर पैटर्न पूछा जा रहा है। जब तक आप पैटर्न नहीं देंगे उस टाइम तक जो है आपका डेटा इरेज नहीं होगा। तो टोटली ये है कि आपको इसे रिसेट करना होगा। इसके लिए आपको मैं एक ट्रिक बताऊंगा और ये चीज़ जो है मैं आपको करके पीसी में बताऊंगा। अगर आपके पास पीसी नहीं है तो ये चीज़ नहीं होने वाली है। अगर आपके फ्रेंड में किसी के पास भी पीसी है तो आप उनके पास चले जाइए, बस दो मिनट का काम है, आप उनसे लीजिए और उसके बाद जो है पीसी में आप कुछ इंस्टॉलेशन करना है, उसके बाद इजीली जो है आप इसको रिसेट कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बाकी प्रोसेस जो है मैं स्टेप बाय स्टेप अपने पीसी में दिखाता हूँ। वीडियो पसंद आ जाए तो एक लाइक करिएगा और अभी तक आपने टेक्नोलॉजी अनुसार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए।
सो गाइस, अपने फ़ोन को रीसेट करने के लिए, अपने पैटर्न को या पासवर्ड को रीसेट करने के लिए आपको एक टूल चाहिए, जिस टूल का नाम है एम आर टी वर्जन जो टू पॉइंट सिक्सटी का होना चाहिए। इससे जो है आप इजीली अपने फ़ोन को रीसेट कर सकते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पे कितने सारे फ़ोन हैं, खाली वीवो ही नहीं है, एम आई मतलब चाइनीज़ जितने फ़ोन हैं तकरीबन तकरीबन सारे फ़ोन हैं यहाँ पे। तो आपको रीसेट करने के लिए आपको ये टूल चाहिए। तो आप इजीली आपको डिस्क्रिप्शन में जाइए, डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप का नंबर मिलेगा, उस नंबर पे आपको एक मैसेज कर देना है कि टूल चाहिए, तो मैं वहाँ पे आपको लिंक दे दूंगा। यहाँ डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक नहीं डाल सकता हूँ। अब बाकी आती है कि कैसे तोड़ा जाए, तो इसके लिए आपको एम टी के टूल वाला जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा यहाँ पे फॉर्मेट का, जैसे देखिए फॉर्मेट अनलॉक का, इस पर आपको क्लिक करना है। और उसके बाद जो है यहाँ पे वर्जन जो फ़ोन जो है आपको ये चूज़ करना है बीबी के वीवो वीवो ओनली जो ये ऑप्शन है इस पर आपको सेलेक्ट करना है। और उसके बाद यहाँ पर से जो है आपको अपना वर्जन लेना अपने फ़ोन का जो भी वर्जन है। तो मेरा फ़िलहाल अभी vivo Y19 है, लेकिन यहाँ पे ये वर्जन है नहीं, तो इसलिए वजह से वाई एट्टी थ्री ओनली पे क्लिक करते हैं। उसके बाद जो है अपने फ़ोन में डेटा डेटा केबल लगा देना है। जैसे लगाएंगे तो वहाँ पे ऑप्शन दिखने जाएगा, चार्ज होने लगेगा। जैसे चार्ज होना स्टार्ट होगा तो आपको यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो आप अपने यहाँ पे देखेंगे फ़ोन में जैसे जो पावर ऑफ वाला जो बटन होता है उसको आप थोड़ा सा लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखिए सर्चिंग मोबाइल पोर्ट है, ये स्टार्ट हो जाएगा। बाकी काम यहाँ पे देखिए आपको ऑटोमेटिक होता जाएगा, आपको यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। फिर अगेन प्रेस करेंगे आप ऑफ वाले बटन को, एक दो मरतबा प्रेस करेंगे आप, सिर्फ खाली ऑफ ऑन वाला जो बटन है उसको लॉन्ग प्रेस करेंगे एक दो टाइम बस, ज़्यादा नहीं, तो आपको हो जाएगा काम। जैसे कि देखिए यहाँ पे हो चुका है तकरीबन तकरीबन। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका है कि ऑल या इरेज यूज़र डेटा यहाँ पे लिखा गया और नीचे ही ऑल इज़ डन, मतलब सारा कुछ हो गया, मेरा फ़ोन भी रिसेट हो गया है। अब चलिए देखिए, जैसा कि देख सकते हैं फ़ोन में भी हो गया। बाकी प्रोसेस चलिए हम अपने फ़ोन में पूरा सेटअप करके हम आपको दिखाते हैं।
तो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। देखिए यहाँ पे सेटअप योर फ़ोन का है, इस पर क्लिक करते हैं और उसके बाद जो लैंग्वेज ये सारा कुछ आप सेटअप कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। देखते हैं एफ आर पी लॉक लग रहा है कि नहीं लग रहा है। अगर एफ आर पी लॉक लगेगा तो इसकी मैं वीडियो जो है अलग लाऊंगा, इसका आपको है, आ, मिल जाएगा प्लेलिस्ट, जा करके चेक कर लीजिए, आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगा इसका लिंक। दिखा देना। जैसे यहाँ पे आपको एक नेट से कनेक्ट कर लीजिए, उसके बाद नेक्स्ट करिए तो यहाँ पे पता चल जाएगा कि एफ आर पी आपसे मांगा जा रहा है कि नहीं मांगा जा रहा है। यहाँ पे देखिए जस्ट।
सो गाइस देख सकते हैं फाइनली जो है कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे नेक्स्ट करने के लिए बोल रहा है। हम नेक्स्ट करिए, यहाँ पे से मैं स्किप कर देता हूँ, यहाँ पे इंपोर्ट नहीं करना चाहता डेटा को। और यहाँ पे कुछ ऐप्स वगैरह आ रहे हैं तो इंस्टॉल करने के लिए तो मुझे नहीं चाहिए, इसे भी, इसे भी स्किप करता हूँ। और देखिए कंग्रेचुलेशन के नाम से आ गया, your phone has been setup, मतलब आपका फ़ोन जो है रेडी हो चुका है और हमने इसे पास कर दिया। यूज़ नाउ पे क्लिक करते हैं तो ये देखिए बिल्कुल न्यू फ़ोन जो है तैयार हो चुका है, आ चुका है हाथ में। गाइस हमने इसके एफ आर पी को जो लॉक था पैटर्न लॉक को ख़त्म कर दिया। तो गाइस आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक कर लीजिए और अभी तक आपने टेक्नोलॉजी Ansar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए।